Hello friends, welcome back to flyair. दोस्तों, मेरा नाम है अभय और अपने Airline Airport के एक्सपीरियंस के बेसिस पे आपको गाइड करता हूं, बताता हूं कि Airline Airport में जॉब पाने का सही तरीका क्या है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट दूंगा Akasa Air के बारे में, और ये वीडियो आपके लिए देखना बहुत ज़रूरी है अगर आप point number one airline airport में जॉब पाना चाहते हैं, point number two Akasa Air में आपने अप्लाई किया है, पॉइंट नंबर थ्री आपका फर्स्ट राउंड हो गया है, पॉइंट नंबर फोर आपका सेकेंड राउंड हो गया है, या फिर point number five in future आप अप्लाई करने वाले हैं, या फिर आपके जितने भी राउंड क्लियर हो गए हैं, आप Akasa Air के साइड से कोई रिस्पॉन्स का वेट कर रहे हैं, उनके मेल कंफर्मेशन का वेट कर रहे हैं, जो आपने इंटरव्यू दिया, जितने भी आपके राउंड्स हुए उसका रिस्पॉन्स क्या हुआ, आपका सिलेक्शन हुआ कि नहीं हुआ। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ेंगे, सब कुछ बात करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम्बल रिक्वेस्ट, चैनल अगर आपके काम का है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल में ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के very updates, very informative updates मैं रोज डेली सुबह और शाम को लेकर आता हूं, जैसी ही रिक्वायरमेंट्स हो सकती है। और सबसे खास बात, अगर आप Airline Airport के जॉब के अलावा भी कहीं जॉब ढूंढ रहे हैं तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक मोबाइल एप्लीकेशन का लिंक दे रखा है, जाकर उस एप्लीकेशन के लिंक पे क्लिक करें, एप्लीकेशन इंस्टॉल करें, अपना थोड़ा सा डिटेल वहां फिलअप करें और उसके बाद जॉब ढूंढना चालू करें। तो दोस्तों, Akasa Airline के बारे में मेरे एक व्यूअर ने रिसेंटली ही मुझसे एक अपडेट लिया है और उन लोगों ने कहा कि सर हम ऑलरेडी इंटरव्यू दे चुके हैं, हमारा एक या दो राउंड हो चुका है, लेकिन अब फाइनली हमारे पास कोई अपडेट नहीं आ रहा है। तो दोस्तों फाइनली मेरे पास एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है जो कि मैं आपको बताना चाहूंगा। दोस्तों, Airline या कोई भी कंपनी अपना काम दो तरीके से कराती है। अगर उन्हें स्टाफ की रिक्वायरमेंट होती है तब या तो वो डायरेक्ट अपने पेरोल पे स्टाफ को रख लेती हैं, और नहीं तो किसी और कंपनी को वो कांटेक्ट करती हैं कि हमारे इतने सारे काम हैं और इसके लिए मुझे इन इन क्वालिटीज के मैन पावर की रिक्वायरमेंट है, इतने लोगों की जरूरत है। तो उसके अकॉर्डिंग उस थर्ड पार्टी में और Airline में या फिर किसी कंपनी में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है कि इतने साल के लिए हमारा कॉन्ट्रैक्ट रहेगा, इतनी हम सैलरी इनको देंगे। इन सारे डिटेल्स को लेकर उनके बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट बना जाता है। तो अगर एग्जांपल लेकर चले हम विस्तारा Airline का, तो दोस्तों विस्तारा Airline में जो मैंने देखा है, सिक्योरिटी डिपार्टमेंट के अलावा बाद बाकी जो डिपार्टमेंट्स हैं वहां पे थर्ड पार्टी के लोग काम करते हैं। हो सकता है कि जब आप ये वीडियो देख रहे हो उस वक्त विस्तारा Airline का प्रोसेस चेंज हो जाए, या फिर हो सकता है किसी स्पेसिफिक एयरपोर्ट पे ये शायद प्रोसेस लागू ना हो। लेकिन मैंने जो दो तीन चार जगह पे देखा है विस्तारा Airline के बारे में, वो क्या करती हैं कि सिक्योरिटी डिपार्टमेंट को अपने डायरेक्ट पेरोल पे लेती हैं, लेकिन इसके अलावा बाद बाकी जो है कस्टमर सर्विस हुआ, रैंप हुआ, इसके जो स्टाफ है इस काम को करने के लिए वो थर्ड पार्टी से कांटेक्ट कर लेती हैं और वही सारा काम करती हैं। तो अब बात आती है कि इतना सब कुछ बताने का Akasa Air से क्या इसका कनेक्शन है। तो दोस्तों अभी जो आप वीडियो के स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये एक कंफर्मेशन आया है, ये एक मेल आया है एक मेरे व्यूअर का, एक मेरे सब्सक्राइबर का, और ऐसे सैकड़ों मेरे पास स्क्रीनशॉट्स।
या फिर मेरे मेल पे लोगों ने कंफर्मेशन दिया है और बताया है कि सर Akasa Air के साइड से उन्हें ये अपडेट मिला है। और दोस्तों अगर आप इस अपडेट को पढ़ेंगे इसमें साफ लिखा हुआ है कि Akasa Air ग्राउंड हैंडलिंग के लिए अब थर्ड पार्टी से कांटेक्ट कर रही है, यानी कि Akasa Airline अपने जितने भी ग्राउंड हैंडलिंग हैं उसके रिगार्डिंग थर्ड पार्टी को कांटेक्ट करने के लिए, थर्ड पार्टी को हायर करने के लिए ऑप्ट कर रही है। तो दोस्तों अब ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि Akasa Airline के लिए कौन सी थर्ड पार्टी हायर की जाती है या फिर उनका प्रोसेस क्या होगा। लेकिन दोस्तों अगर ये जो मेल है इसके एक्सट्रैक्ट को माने तो सीधी सी बात ये आती है कि अभी आप में से वो लोग जिन लोगों का सिलेक्शन तो नहीं कहूंगा लेकिन फर्स्ट या सेकेंड राउंड हो गया है पर्टिकुलरली ग्राउंड स्टाफ सर्विसेज के बारे में, तो दोस्तों सीधी सी बात ये आती है कि आप में से वो जितने भी लोग जो कि फिर ग्राउंड स्टाफ के लिए आपने ट्राई किया था, अभी इस बात का डाउट है कि आपको दोबारा कोई कंफर्मेशन मेल आएगा, क्योंकि मेल में साफ लिखा है कि आपका जो कैंडिडेचर है, आपका डिटेल्स है, हमने अपने डेटाबेस में रखा है, लेकिन जिस प्रोफाइल के लिए आपका सिलेक्शन हुआ था, जिस प्रोफाइल के लिए आपका इंटरव्यू हुआ था, उस प्रोफाइल के लिए हम थर्ड पार्टी जो कंपनीज हैं उनको हायर करने की सोच रहे हैं। तो दोस्तों ये था अपडेट Akasa Airline के बारे में। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर चैनल अच्छा लगता है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर लीजिएगा। कोई डाउट परेशानी होगी तो वीडियो कमेंट में कमेंट कीजिएगा या फिर मेरे इंस्टाग्राम चैनल flyair India पे मुझसे कनेक्ट होने की कोशिश कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।